हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं dr Rujuta Rajguru, gynaecologist, Akot district, Akola, Maharashtra से। आज हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के छठे हफ्ते के बारे में। जी हाँ, pregnancy week 6। सो अभी आप already second month of pregnancy में एंटर कर चुके हो और जैसे कि हमें पता है टोटल ड्यूरेशन ऑफ प्रेगनेंसी ये 40 वीक्स का होता है, यानी कि 9 मंथ 7 डेज। सो अभी हमारे 6 वीक्स हो चुके हैं और 34 वीक्स अभी बाकी है प्रेगनेंसी के, right. So second month of pregnancy यानी कि week 6 में आपके बेबीज़ में बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंज आपके बेबी में हो रहा है जो मैं बताने वाली हूँ इस वीडियो के एंड में। सो, इस वीडियो को आपको एंड तक ज़रूर देखना है और इस वीडियो के एंड में मैं आपको देने वाली हूँ टिप्स 6 वीक्स को सही तरीके से आगे बढ़ने के लिए और कौन सी एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करनी चाहिए वो भी मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। सो, आगे बढ़ने से पहले अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इस चैनल को विद बेल बटन सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि वुमेन हेल्थ रिलेटेड आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना करें। सो, ये वीक में आपके बेबी के फेस में काफ़ी चेंजेस होने वाले हैं, आर्म्स और लेग्स, हाथ और पैरों के बड्स फॉर्म होने वाले हैं, राइट। सो मेनली फेस में आपके बेबी का चिक, जॉ, राइट, ये जॉ एरिया और chin एरिया आपका डेवलप होना शुरू हो चुका है। साथ ही में जो फेस के ऊपर दो स्मॉल डॉट्स है वो आईज फॉर्म कर रहे हैं, नॉस्ट्रिल फॉर्म हो रहा है, आपके बेबी का माउथ फॉर्म हो रहा है, tongue फॉर्म हो रही है, राइट, और साथ ही में वोकल कॉर्ड्स भी डेवलप हो रहे हैं। सो डे बाय डे ये सब डेवलप होना शुरू हो चुका है। साथ ही में आपके बेबी के आर्म्स और लेग्स भी फॉर्म हो रहे हैं। जी हाँ, छोटे छोटे पैडल्स की तरह आपके बेबी के साइड में ये बर्ड्स दिखाई देंगे जो आगे चल के बढ़ने वाले हैं, एक्सटेंड होने वाले हैं। और जो बेबी का, जैसे कि मैंने फिफ्थ वीक में बताया था, टैडपोल के साइज़ में, मतलब हेड एंड और टेल एंड ऑलरेडी फॉर्म हो चुका है। सो ये टेल एंड थोड़ा सा और इलोंगेट हो जाएगा जो आगे चल के डिसअपियर होने वाला है। साथ ही में आपके बेबी का बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है आपके बेबी की हार्ट बीट इस 6 वीक में सोनोग्राफी पे दिखाई देंगी, जो कि फिफ्थ वीक और सिक्स वीक के बीच में ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। पर सोनोग्राफी पे अगर हम वजाइनल ultrasound करते हैं तो ये बहुत ही इजीली डिटेक्ट होगी, जो कि 160 टू 180 के बीच में अभी फ़िलहाल है। वेरी होती है वीक टू वीक आपके बेबी की हार्ट बीट। साथ ही में इस हफ्ते में आपके बेबी का किडनी, लीवर, लंग्स ये भी डेवलप होना या बढ़ना या शेप लेना शुरू कर दिया है, राइट। सो हार्ट में ये चेंजेस है, kidneys, liver, lungs plus face में। फेस में और एक एडिशनल चेंज है कि जो फेस के साइड में छोटे छोटे इंडेंटेशंस है वो साइड में आपके बेबी का ईयर कैनाल फॉर्म हो रहा है, राइट। सो ईयर भी यानी कान का जो इंटरनल कैनाल होता है, इनर कैनाल होता है, वो भी फॉर्म होना अभी शुरू हो चुका है। सो ये सब चेंजेस आपके बेबी, बेबी में दिखाई दे रहे हैं। और गायनेकोलॉजिस्ट जो सोनोग्राफी पे मेजर करते हैं आपके बेबी का साइज़, वो होता है crown rump length, that is C R L, right. So crown rump मतलब आपके बेबी का हेड से लेके बटक रीजन ही मेजर करते हैं, क्योंकि अभी जो आपका बेबी है वो कर्ल्ड है, यानी कि ऐसा मुड़ा हुआ है, तो हम टोटल हेड से लेके टो तक के यानी कि पैर तक के पूरा लेंथ नहीं गिन सकते क्योंकि अभी ये कर्ल्ड फॉर्म में है, राइट, झुका हुआ है, पूरा मुड़ा हुआ बेबी है। तो क्राउन रम्प लेंथ हम सोनोग्राफी पे मेजर करते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हार्ट बीट आपको सोनोग्राफी पे इस वक्त दिखाई देगी। सो ये सब चेंजेस आपके बेबी के बॉडी में हो रहे हैं। सो ना आपके बॉडी में क्या क्या सिम्टम्स दिखाई देंगे, तो आपके बॉडी में आपको इंक्रीज्ड यूरिनेशन जनरली ये वीक में बहुत ज़्यादा फील होता है। सो ये क्यों होता है, तो एक तो एच सी जी हार्मोन की वजह से, जो कि आपका इंपॉर्टेंट प्रेगनेंसी हार्मोन है, आपके पेल्विक रीजन का, यूट्रस के बाजू के रीजन का ब्लड फ्लो काफ़ी बढ़ चुका है, राइट, एक चीज़। किडनीज़ काफ़ी फंक्शन होना शुरू हो चुकी है बहुत ज़्यादा, क्योंकि आपके बॉडी का ब्लड वॉल्यूम काफ़ी बढ़ चुका है, तो एक्स्ट्रा फ्लूइड में से बॉडी वेस्ट निकालना होता है, one thing. Then second thing is आपके यूट्रस का साइज़ भी काफ़ी बढ़ रहा है। सो यूट्रस का साइज़ बढ़ने की वजह से ये ब्लैडर के ऊपर प्रेशर डालेगा, जो कि ब्लैडर के ऊपर स्पेस, जो यूरिन स्पेस स्टोर करने की स्पेस है वो भी कम हो जाएगी। सो जैसे जैसे यूट्रस का साइज़ बढ़ता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद में ये एब्डोमिनल ऑर्गन हो जाता है, ये पेल्विक, पेल्विक ऑर्गन होता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर के पहले। जैसे जैसे यूट्रस का साइज़ बढ़ता है ये सिम्टम्स भी कम होना शुरू हो जाता है। सो इंक्रीज यूरिनेशन ये एक इंपॉर्टेंट सिम्टम है। बहुत बहुत ज़्यादा पेशाब आपको जाना पड़ रहा है तो डोंट अंडर एस्टिमेट कि नहीं शायद ये फिजियोलॉजिकल चेंजेस ही है, मे बी आपको यूरिन इन्फेक्शंस भी हो सकते हैं, जिसके बारे में मैं आगे बात करने वाली हूँ। Then second symptom is heart heartburn and indigestion. ये जो हार्ट बर्न और इंडाइजेशन है ये मेनली प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की वजह से होता है, क्योंकि इसका स्मूथ मसल रिलैक्सेंट इफेक्ट होता है, यूट्रस को रिलैक्स रखने के साथ साथ बॉडी में जहाँ कहीं पे भी स्मूथ मसल्स है इसे रिलैक्स करता है। तो स्टमक के ऊपर जहाँ ईसोफेगस और स्टमक के बीच में एक वॉल होता है, एक स्पिंक्टर होता है, ये मसल को भी ये रिलैक्स करता है प्रेगनेंसी में, जिसकी वजह से आप जो भी खाना खाते हैं वो रिफ्लक्स हो सकता है, ऊपर आ जाता है, जिसकी वजह से आपको हार्ट बर्न की शिकायत as compare to normal person बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो सकती है। सो ये चेंजेस आपके बॉडी में दिखाई दे रहे हैं। Then nausea vomiting काफ़ी बढ़ जाता है, इसके लिए आपको ब्लैंड डाइट लेना है, ड्राई चीज़ें खाना है सुबह उठते ही। नौशिया वॉमिटिंग अगर आपको बहुत ज़्यादा है प्रेगनेंसी में तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, इसके ऊपर भी आपको मेरी चैनल पे वीडियो मिल जाएंगी, आप वहाँ चेक कर सकते हो। Then bloating and gas sensation, जी हाँ, जैसे कि अभी मैंने कहा था कि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की वजह से आपके इंटेस्टिनल मोटिलिटी कम हो जाएगी, जिसकी वजह से आपको गैस या कब्ज़ की शिकायत बढ़ सकती है। सो इसके लिए भी आपको डिटेल में अगर जानना है कि आपको क्या करना है प्रेगनेंसी में अगर आपको कब्ज़ या गैस की शिकायत होती है, तो ये भी आपको मेरे चैनल के वीडियो या प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, right. Then third thing is breast changes. Breast changes काफ़ी होते हैं, जैसे कि आपके ब्रेस्ट का साइज़ बढ़ जाएगा, स्वोलन ब्रेस्ट हो जाएगी, सेंसिटिव, सेंसिटिव टू टच यानी कि टच करने पर ब्रेस्ट सेंसेशन काफ़ी पेनफुल हो जाएगा, राइट। सो ये चेंजेस आपके होंगे। निपल का साइज़ बढ़ जाएगा, निपल के बाजू का जो एरियोला होता है उसका साइज़ भी बढ़ जाएगा। ये सब चेंजेस आपके बॉडी में दिखेंगे। साथ ही में आपका फटिगेबिलिटी यानी कि ईजी फटिगेबिलिटी रहेगी, बहुत ही जल्दी थकान महसूस होती है। जैसे कि आपकी बॉडी प्रिपेयर हो रही है प्रेगनेंसी के लिए, बेबी को ग्रो करने के लिए आपकी बॉडी को थोड़ा नॉर्मल से एक्स्ट्रा वर्क करना पड़ रहा है। सो थकान आपको महसूस हो सकती है। सो ये थकान कम करने के लिए नो डाउट आपको सिर्फ बैठे नहीं रहना है या सिर्फ रेस्ट नहीं लेना है। काम के बीच में तो एट अ स्टेज आपको कंटिन्यूस काम नहीं करना है, आपको बीच में रेस्ट बिल्कुल लेना चाहिए, बट साथ ही में आपको एक्सरसाइज या योगा भी शुरू करना है, क्योंकि ये चीज़ें अगर आप शुरू करते हो तो बॉडी में एंडोर्फिन्स लेवल बढ़ जाते हैं, यानी कि जो हैप्पी हार्मोन है वो बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो मूड स्विंग्स है वो भी कम हो जाते हैं, राइट। और जो थकान है वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। सो ये वीक के लिए मैं एक टिप ये देना चाहूँगी कि बहुत से बार ये भी कहा जाता है मैम हम सी फूड खा सकते हैं, फ़िश खा सकते हैं क्या? जी हाँ, जो फ़िश में बहुत ज़्यादा मर्क्यूरी, हाई मर्क्यूरी कंटेंट होता है वो आपको जनरली अवॉइड करना है, वो नहीं खाना है। वंस इन अ वीक आप फ़िश खा सकते हो, क्योंकि फ़िश ये rich source of D H A है, राइट, जो कि एक healthy omega three fatty acid है जो आपके बेबी के ब्रेन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप फ़िश ज़रूर खाते हो, खा सकते हो, रिस्ट्रिक्टेड फ़िश आपको खाना है। देन अगर आपको वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा है तो आपको ड्राई फूड ड्राई फूड खाना है, राइट, ब्लैंड डाइट लेना है, स्पाइसी फूड अवॉइड करना है। आपको बहुत ज़्यादा यूरिन सेंसेशन आ रहा है तो ये मे बी यूरिनरी इन्फेक्शन का एक इंडिकेशन हो सकता है, तो आपके गायनेकोलॉजिस्ट आपको एडवाइस कर सकते हैं यूरिन टेस्ट के लिए, जिसके ऊपर अगर आपके पस सेल्स बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं तो इट इंडिकेट्स कि आपको इन्फेक्शन है, तो आपको बेबी सेफ यानी कि बच्चे को जो सेफ रहेंगे एंटीबायोटिक्स वो आपको स्टार्ट कर देंगे, राइट। सो इसके ऊपर रुक नहीं जाना है कि नहीं ये तो नॉर्मल प्रेगनेंसी का सिम्टम्स है, जो कि बहुत से महिलाएं कहती हैं मैम ये तो होता ही है ना, तो ऐसा नहीं है कि आपको हर बार ये फिजियोलॉजिकली चेंज होंगी, क्योंकि बहुत से बार यूरिन इन्फेक्शन बहुत ही कॉमन है प्रेगनेंसी में। सो उसे ट्रीट करना भी बहुत ज़रूरी है। So let the doctor decide कि ये नॉर्मल चेंजेस है, ये आपको यूरिन इन्फेक्शन हो चुका है। देन साथ ही में आपको एक्सरसाइज या योगा या प्राणायाम प्लान करना है। जी ऐसा नहीं है कि आपको वक्त मिलेगा तो मैं करूँगी, ऐसा कभी नहीं होगा। सो आपको अगर प्लान करते हो, अगर आप शेड्यूल करते हो आपका डे, तो वो इजीली पॉसिबल होगा। और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो आपको week 6 तक के कर लेना चाहिए वो है आपके डॉक्टर की विज़िट कर लेना चाहिए, या एटलीस्ट प्लान करना चाहिए कि आपको कब विज़िट करना है। मे बी आपको नौशिया या वॉमिटिंग जैसे सिम्टम ना हो या बहुत ही कम हो या कुछ भी तकलीफ़ ना हो, फिर भी आपको आपके गायनेकोलॉजिस्ट की विज़िट प्लान करना है, क्योंकि बहुत से चीज़ें आपको वो एडवाइस कर सकती है, राइट। फॉलिक एसिड सप्लीमेंटेशन जो कि आपको ऑलरेडी स्टार्ट कर लेना चाहिए, अगर नहीं करे हैं तो अभी स्टार्ट कर लेना चाहिए। और कुछ ब्लड टेस्ट भी आपके डॉक्टर आपको एडवाइस कर सकते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, right. So I hope this information was helpful to you. आज के वीडियो में हमने देखा कि बेबी के फेस में काफ़ी चेंजेस हो गए, आर्म्स और लेग्स फॉर्म हो चुके हैं, बेबी की हार्ट बीट शुरू हो चुकी है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट।
साइन है जो हमें दिखाई देती है सोनोग्राफी पे, right. And then next thing is आपकी डॉक्टर की विजिट आपको जल्द से जल्द प्लान करना है। So I hope this information was helpful to you. अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में से ज़रूर शेयर कीजिए।